So good morning everyone. अब हम करने जा रहे हैं इकोनॉमिक्स का लेक्चर फाइव। मेरा नाम है रोजिक तंवर और आप हैं Defense Ustaad के प्लेटफॉर्म। ठीक है, मतलब है तो आप यूट्यूब पे, लेकिन चैनल आप जो देख रहे हैं वो Defense Ustaad का है। तो बेसिकली मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि अभी तक हमने हिस्ट्री के बारे में काफ़ी कुछ देख लिया है ना। हमने प्री इंडिपेंडेंस का जो पीरियड है हमने उसके अंदर देखा कि भाई इंडिया की क्या सिचुएशन थी इकोनॉमी की। नाइनटीन फिफ्टीज़ से लेके नाइन्टीज़ नाइन्टीज़ तक हमने देखा, हमने एलपीजी रिफॉर्म्स के बारे में देखा और हमने प्लानिंग के बारे में भी देखा। अब हम थोड़ा सा टेक्निकल डिटेल पर आएंगे, यानी कि अब हम पढ़ेंगे Macroeconomics के बारे में। ठीक है, आगे बढ़ने से पहले please like share and subscribe the video, comment भी करते रहिए सो that engagement videos का बढ़ता रहे। ठीक है, ये पूरी सीरीज आपको CDS और CAPF के लिए बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Macroeconomics की बात करते हैं। सबसे पहले ग्रेट डिप्रेशन जो भाई आपका आया था, ये ग्रेट डिप्रेशन ये वर्ड आपने बहुत बार सुना हो है ना। ये नाइनटीन थर्टीज़ में आया था, ये आ, क्या बोलते हैं अमेरिका, यूएसए एंड यूरोप में। ठीक है, तो इस दौरान इकोनॉमिक्स का जो डोमेन था वो आपका दो ब्रॉड ब्रांचेस में डिवाइड कर दिया गया। एक तो भाई आ गया हमारा माइक्रो इकोनॉमिक्स और दूसरा आ गया Macroeconomics. ठीक है, ये दो इकोनॉमिक्स की ब्रांचेस आ जाती हैं। अब यहाँ पर एक बंदे का नाम आता है जॉन मेनार्ड केनीज। ठीक है, इनको father of economic Keynesian economics या फिर Macroeconomics के फादर के तौर पे जाना जाता है। ठीक है, इनका एक ग्रेट वर्क आया था सामने, पब्लिश किया था, इनका काफी अच्छा वर्क था, उसका नाम था the general theory of employment interest and money. nineteen thirty six में इसको पब्लिश किया गया। तो सिंपली अगर बोला जाए तो Macroeconomics जो है, Macroeconomics का मतलब होता है पूरा जंगल। इस जंगल के अंदर एनिमल्स भी आ जाते हैं, इसके अंदर प्लांट्स भी आ जाते हैं, ट्रीज भी आ जाती हैं और भी बहुत सारे फीचर्स आ जाते हैं। लेकिन अगर हम माइक्रो की बात करेंगे तो माइक्रो आपका सिर्फ डिटेल कर रहा है एक specific entity, for example tree के साथ में, है ना। तो ये फर्क माइक्रो और मैक्रो में आ जाता है। ठीक है, फॉरेस्ट आपकी पूरी बड़ी पिक्चर के साथ डील कर रहा है, जबकि माइक्रो जो है वो आपका सिर्फ ट्री के साथ डील कर रहा है। ठीक है, तो माइक्रो और मैक्रो दोनों ही आपके ग्रीक वर्ड्स आ जाते हैं, इनका मतलब होता है स्मॉल एंड बिग रिस्पेक्टिवली। ठीक है, अब अगर हम फर्दर आगे बात करें, Macroeconomics की बात करें, तो माइक्रो क्या करता है भाई, माइक्रो आपका एक बॉटम अप अप्रोच लेता है। ठीक है, वो इकोनॉमी को को स्टडी करने के लिए एक बॉटम अप अप्रोच लेता है, और Macroeconomics क्या करता है भाई, वो आपका टॉप डाउन अप्रोच लेता है। ये नीचे से ऊपर की तरफ जाता है, वो ऊपर से नीचे की तरफ आता है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम ट्राई एग्जाम्पल ले लेते हैं कि मैक्रो क्या करता है, मैक्रो आपकी इंडिविजुअल, कोई भी इंडिविजुअल बंदा है उसकी चॉइसेस के बारे में समझता है, क्या, ठीक है, कि भाई क्या इनकम वो अर्न करते हैं, आ, क्या चीज़ें उनके कंजप्शन पैटर्न को आ, You know very करती है, क्या क्या ये सब चीजें आ जाती हैं। जबकि मैक्रो की बात करें तो मैक्रो आपके overall inflation, growth, GDP, unemployment और नेशनल इनकम ऐसे डायनेमिक्स की बात करता है, ठीक है। दोनों हालांकि आपके अलग अलग देखने में लगते हैं, लेकिन एक्चुअली में देखा जाए तो दोनों एक दूसरे के ऊपर इंडिपेंडेंट है। बिना ट्रीज के फॉरेस्ट कैसा है ना, तो ट्रीज को इंडिविजुअल बहुत सारे चाहिए होंगे तभी तो हमारा फॉरेस्ट बनेगा। तो ये दोनों एक दूसरे के ऊपर एक्चुअली इंटरडिपेंडेंट है, कॉम्प्लीमेंट्री है, क्योंकि बहुत सारे ओवरलैपिंग इश्यूज इन दोनों के साथ में आते हैं, ठीक है। जैसे कि अगर हम इन्फ्लेशन की बात करें, अगर इन्फ्लेशन यानी कि महंगाई में बड़ा बढ़ोतरी हो रही है तो ये एक मैक्रो इफेक्ट आ जाता है, है ना। और इसकी वजह से रॉ मटेरियल्स जो है उनकी प्राइस बढ़ जाएगी। रॉ मटेरियल्स की प्राइस बढ़ेगी तो मतलब सीधी सी बात है उनकी जो महंगाई है, प्राइसेस है ओवरऑल, उसमें बढ़ोतरी होगी, ठीक है। और इसमें अगर बढ़ोतरी होगी तो इंडिविजुअल जो भाई चीजें खरीदने के लिए पैसे दे रहा है उसमें बढ़ोतरी होगी। सिंपल सी बात है, मैक्रो से माइक्रो में आपका फर्क पड़ता ही पड़ता है, ठीक है। तो macroeconomics, micro theory, sorry micro theory की हम बात करेंगे। माइक्रो थ्योरी जो है वो आपकी कुछ ऐसी थ्योरी से बाहर निकल के सामने आई है जिससे ये पता चलता है कि how prices are determined, दाम कैसे तय किए जाते हैं, ठीक है। और मैक्रो क्या करता है, macro on the other end ये देखता है कि भाई एम्पेरिकल ऑब्जर्वेशंस देखता है कि भाई जो आपकी माइक्रो थ्योरीज के द्वारा एक्सप्लेन नहीं किए जा सकते। अब देखो कोई कॉम्पिटिंग स्कूल ऑफ थॉट्स नहीं है माइक्रो और मैक्रो में। जैसे कि भाई हमारे क्या है कि कुछ नई थ्योरीज बन गई है, न्यू केनेशियन थ्योरीज बनी है या फिर न्यू क्लासिकल थ्योरीज बनी है, ठीक है। लेट 1980 से ये डिविजन्स आपके और बहुत ज़्यादा धीरे धीरे कम होते जा रहे हैं। एक वो तीसरा सेक्टर बना है, इसको कहा जाता है इकोनोमेट्रिक्स। इकोनोमेट्रिक्स क्या है भाई, ये आपका थर्ड कोर और ये एक कोर एरिया है इकोनॉमिक्स का, जो कि माइक्रो और मैक्रो से अलग आ जाता है। इसमें बेसिकली आपका स्टैटिस्टिकल जो चीजें होती हैं और जो मैथमेटिकल मॉडल्स होते हैं इकोनॉमिक एनालिसिस के, उनको अपनाया जाता है, ठीक है। उसके साथ ही डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम की बात करें तो तीन इकोनॉमिक सिस्टम्स के साथ साथ तीन डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम भी सामने आए हैं, है ना। आप सबको पता है कि भाई एक तो हमारा कैपिटलिस्ट इकोनॉमी हो जाती है, पूंजीवाद हो जाता है। यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन गुड्स और सर्विसेज का मार्केट के थ्रू किया जाता है, है ना। लोग क्या करते हैं, अपनी नीड्स के हिसाब से मार्केट से सामान खरीदते हैं। कैसा सामान खरीदते हैं? ऑन आ प्राइस, वो प्राइस जो मार्केट के प्रिंसिपल के हिसाब से ही डिटरमाइन की गई हो, किसी गवर्नमेंट ने उसको फिक्स ना किया हो, ठीक है। तो ये हो जाता भाई हमारा कैपिटलिस्ट इकोनॉमी। इसमें जो स्टेट इकोनॉमी दूसरी आ जाती है भाई हमारी, स्टेट इकोनॉमी क्या करती है, जनरली इसमें डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो आपका मार्केट की हेल्प के बिना किया जाता है, है ना। डायरेक्टली स्टेट इसको सप्लाई करती है, लोगों को देती है बिना किसी पेमेंट के। और फिर तीसरा आ जाता है मिक्स्ड इकोनॉमी। यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम जो रहता है वो एक हाइब्रिड रहता है, कैपिटलिज्म और स्टेट इकोनॉमी दोनों।
है ना। दोनों मॉडल्स के बेस्ट फीचर्स इसमें लिए जाते हैं और दोनों को इसमें यूज किया जाता है, यानी कि इसमें स्टेट और मार्केट दोनों ही सर्टेन गुड्स और सर्विसेज को क्या कर रहे हैं, लोगों तक पहुँचा रहे हैं, ठीक है। जनरली कुछ गुड्स और सर्विसेज को लोग मार्केट से खरीद रहे हैं जो उनको मिल पा रहे हैं, और कुछ ऐसी चीजें जो मार्केट सप्लाई नहीं कर पा रहा है उसको स्टेट दे रहा है, या फिर फ्री रेट पे या फिर सब्सिडाइज रेट्स पे। तो over a period of time ये सारी की सारी चीजें जो है आपकी, इसमें बहुत सारे आइडियोलॉजिकल इन्फ्लुएंसेस आ चुके हैं, जिसकी वजह से वर्ल्ड इकोनॉमिक्स पे बहुत ज्यादा अलग-अलग फर्क पड़े, ठीक है। अब ये फर्क किस टाइप में पड़े इनको हम देख लेते हैं। सबसे पहला आ जाता है आपका वॉशिंगटन कंसेंसस, ठीक है। तो वॉशिंगटन कंसेंसस बेसिकली है क्या? Indian sorry International Monetary Fund, World Bank हो गया, और उसके साथ साथ यूएस डिपार्टमेंट ऑफ ट्रेजरी, ठीक है, यानी कि यूएस की जो फाइनेंस मिनिस्ट्री है, इन लोगों ने मिलके कुछ हमारे रिफॉर्म पॉलिसी पैकेज जो है वो इशू किए, ठीक है, सजेस्ट किए बेसिकली इन्होंने। किसके लिए सजेस्ट किए? डेवलपिंग कंट्रीज के लिए सजेस्ट, ठीक है। ऐसी डेवलपिंग कंट्रीज जो इकोनॉमिक क्राइसिस फेस कर रही, उनके लिए उन्होंने बोला कि भाई ये सामान है, ये चीज़ है, ये आप देख लीजिए, ठीक है। अब ये सारे के सारे इंस्टीट्यूशंस जो है वो वॉशिंगटन में आते हैं, तो इसलिए इस पॉलिसी प्रिस्क्रिप्शन को नाम दिया गया Washington consensus by the US economist John Williamson, ठीक है। लेकिन धीरे धीरे ये जो टर्म था, ये टर्म आपका नियो लिबरलिज्म के साथ सिनोनिज्म के सिनो, सॉरी, सिनोनिम के तौर पे देखा जाने लगा कि भाई इसको नियो लिबरलिज्म भी कहा जाने लगा। लैटिन अमेरिका में इसको नियो लिबरलिज्म कहा गया, मार्केट फंडामेंटलिज्म नाम भी इसको दिया गया, ठीक है, मार्केट फंडामेंटलिज्म ये नाम इसको जॉर्ज सोरोस ने 1988 में दिया और इसको ग्लोबलाइजेशन के नाम से भी ऑल अक्रॉस द वर्ल्ड जाना जाता है। मतलब इसका सिंपल सा मतलब होता है कि एक ऐसा एक्सट्रीम या फिर डॉगमेटिक कमिटमेंट, किसके लिए कमिटमेंट? टू द बिलीफ, इस बिलीफ सिस्टम के लिए कि market can handle everything, market जो है वो सब देख लेगा, ऐसा वॉशिंगटन कंसेंसस में बोला गया है ना। अब ये जो पॉलिसी प्रिस्क्रिप्शन था इसकी वजह से हमारे एलपीजी की बहुत सारे रिफॉर्म्स आए, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन। तो इसका सिंपल सा मतलब होता है कि जो स्टेट का रोल होता है इकोनॉमी में उसको कट डाउन कर देना, ठीक है, खासकर ऐसे नेशंस में कट डाउन कर देना है जिनको डेवलपमेंटल फंडिंग वर्ल्ड बैंक के द्वारा दी जा रही है या फिर जो कि आईएमएफ के पास गए थे बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस के टाइम पे, जैसा कि इंडिया गया था भाई, और फिर इंडिया ने रिफॉर्म प्रोसेस 1999 में लाए, है ना, जो कि कंडीशंस आईएमएफ ने उनको दी थी उसके हिसाब से। तो एक्सपर्ट्स ये मानते हैं कि जो यूनाइटेड स्टेट्स का सब प्राइम क्राइसिस 2008 का हुआ था, उसके बाद ग्रेट रिसेशन जो आया था वेस्टर्न डेवलप्ड इकोनॉमीज में, वो आपके वॉशिंगटन कंसेंसस की आइडियाज की वजह से ही आया था। तो रिसेशन के बाद में मार्केट के अंदर जो लोगों का फेथ था वो धीरे धीरे कम हो गया।
और सेंटिमेंट्स आपके बढ़ने लगे किस चीज के लिए कि भाई स्टेट का इंटरवेंशन मार्केट में एक सर्टेन लेवल तक होना चाहिए, ठीक है, यानी कि डेवलपमेंटल स्टेट का जो आइडिया था उसमें लोगों का आइडिया बढ़ने लगा। अब इसके बाद आता है बीजिंग कंसेंसस। चाइना का जो इकोनॉमिक राइज है वो मिड 1980 से स्टार्ट हुआ, ठीक है। अब इसके बाद जो आपका आइडिया आता है बीजिंग कंसेंसस का, इसको जोशुआ कॉपर रेमो ने 2004 में फॉरवर्ड किया, ठीक है। इसको Chinese model of economic development के तौर पे भी जाना जाता है, यानी कि वो पॉलिसीज जो कि जेंग डेंग जियाओपिंग ने फॉलो की थी 1976 से, है ना, जिस साल माओ ज़ेडोंग की डेथ हुई थी। तो इस मॉडल को एक अल्टरनेटिव के तौर पे देखा जाता है, वॉशिंगटन कंसेंसस के अल्टरनेटिव के तौर पे देखा जाता है, या फिर इसको एंटी वॉशिंगटन कंसेंसस के तौर पे भी देखा जाता है डेवलपिंग कंट्रीज के लिए। इस मॉडल को काफी ज्यादा अटेंशन दी गई है ग्रेट रिसेशन के बाद में, जब वेस्टर्न इकोनॉमीज पे ग्रेट रिसेशन आया 2008 में, तब चाइना जो है, चाइना की इकोनॉमी काफी ज्यादा डायनेमिक रही। एक्सपर्ट्स ने चाइना के अल्टरनेटिव को एक लिबरल मार्केट अप्रोच बताया, सॉरी जो लिबरल मार्केट अप्रोच थी वॉशिंगटन कंसेंसस की, उसका एक अल्टरनेटिव बताया एक्सपर्ट्स ने कि भाई बीजिंग कंसेंसस आप लगा सकते हैं। उसके बाद आ जाता है सैंटियागो कंसेंसस। आप सबको पता है सैंटियागो चाइल्ड के अंदर एक, अ, सिटी आ जाती है, इसको भी वॉशिंगटन कंसेंसस के एक अल्टरनेटिव के तौर पे देखा जाता है, ठीक है। अब बेसिकली इसमें क्या है कि, आ, जो, आ, वर्ल्ड बैंक ग्रुप जो है, उनके जो प्रेसिडेंट थे जेम्स डी वोल्फेनशोवन, उनने सैंटियागो में ये आपका कुछ बातें कही थी डेवलपिंग कंट्रीज के लिए, ठीक है। यानी कि इस मॉडल के कोर आइडिया की बात करें तो इसमें ये बोला कि इकोनॉमिक के साथ साथ आपको सोशल इंक्लूजन भी देखना चाहिए, ठीक है। यानी कि ये सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट की बात करता है, सामाजिक आर्थिक विकास की बात करता है, और इसके अंदर होते हैं लोकल कैरेक्टरिस्टिक्स। ये ग्लोबलाइजेशन से ज्यादा सरोकार नहीं रखता, ठीक है। इस तरीके से ये आपका बीजिंग कंसेंसस की तरह ही दिखता है, जिसके अंदर भी सोशल ओवरटोन्स आपकी देखने को मिल रही है। तो ये आपके कुछ रिजल्ट्स थे जो मैंने आपको बताया, जो डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम्स के बाद आए। अब उसके बाद हम लोग थोड़ा टेक्निकल आ जाते हैं, ठीक है। अब थोड़ा सा टेक्निकल मैक्रो की डेफिनेशंस के बारे में बात करेंगे, और भी बहुत सारी चीजें जो जरूरी हैं उनके बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। जैसे सबसे पहले आ जाएगा नेशनल इनकम अकाउंटिंग, है ना। नेशनल इनकम अकाउंटिंग यानी कि एनआईए, एक ऐसा बुक बुक कीपिंग सिस्टम जो गवर्नमेंट यूज करती है ताकि कंट्री की इकोनॉमिक एक्टिविटी को एक गिवन पीरियड में मेजर कर सके। सिंपल शब्दों में कहा जाए, हमारे वो मेथड्स या फिर टेक्निक्स जिसके द्वारा गवर्नमेंट या फिर कोई भी और एंटिटी इकोनॉमिक एक्टिविटी को किसी नेशनल इकोनॉमी में मेजर करती है।
होता क्या है कि जैसे हम किसी भी सिंगल पर्सन, किसी भी इंडिविजुअल की अगर हम इनकम को जिस हिसाब से कैलकुलेट करते हैं, वैसे ही किसी नेशन के लिए, किसी कंट्री के लिए भी हम कर सकते हैं। मतलब एक इकोनॉमी में कोई भी जो हाउस होल्ड्स होते हैं, जो घर होते हैं, है ना, वो क्या करते हैं, आपके गुड्स और सर्विसेज को खरीदते हैं फर्म से, ठीक है। और फर्म्स क्या करती हैं, इस रेवेन्यू को यूज करती हैं जो रेवेन्यू उनको सेल से मिल गया है ना, जो सामान उन्होंने बेचा है उससे जो रेवेन्यू जनरेट होता है, उस रेवेन्यू से वो क्या करती हैं, लोगों को तनख्वाहें वगैरह देती हैं, है ना, वर्कर्स को, लैंड ओनर्स जो रहते हैं उनको रेंट भी दिया जाता है उसी से, और प्रॉफिट भी जो जनरेट होता है वो भी फर्म ओनर्स अपने पास रखते हैं। तो ये सब आपका इससे होता है, ठीक है। अब यही आपका घूम फिर के फिर हाउस होल्ड्स के पास आ जाता है वेजेस, रेंट्स और प्रॉफिट्स के तौर पे, ठीक है। अब यहाँ पर जीडीपी का कंसेप्ट भी आ जाता है कि भाई जीडीपी का मतलब होता है टोटल अमाउंट जो आपकी स्पेंड की गई है हाउस होल्ड्स के द्वारा मार्केट में गुड्स और सर्विसेज को खरीदने के लिए। अभी ये वाली डेफिनेशन देख, है ना, तो भाई ये जीडीपी आपका वेजेस, रेंट और प्रॉफिट इन सब के बराबर हो जाएगा, ठीक है। फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन में अगर हम इन सबको देखें तो होता क्या है कि भाई ये आपका सर्कुलर फ्लो ऑफ डायग्राम में आ जाता है। इसके द्वारा आपको फ्लो ऑफ रिसोर्सेज दिखाई देता है, यानी कि पैसा किसी भी इकोनॉमी में कैसे घूमता रहता है, ओपन इकोनॉमी में आपका पैसा किस तरीके से घूमता है, ठीक है। ये डायग्राम आपको दिखाता है हाउस होल्ड्स के बीच के ट्रांजैक्शंस को, फर्म्स के बीच के ट्रांजैक्शंस को, यानी कि सारे के सारे जो गुड्स और सर्विसेज हैं वो घरों के द्वारा खरीद लिए जाते हैं, है ना। और हाउस होल्ड्स क्या करते हैं भाई, फिर अपनी इनकम को भी खर्च करते हैं। मनी कंटिन्यूसली हाउस होल्ड से फर्म और फर्म से हाउस होल्ड तक वापस आता रहता है। इसको देख लेता हूँ, एक बार बता देता हूँ। जैसे क्या हुआ कि कोई भी स्पेसिफिक आपकी हाउस होल्ड है, है ना, अब हाउस होल्ड ने कंजप्शन किया, कंजप्शन यानी कि उन्होंने फर्म से कुछ सामान को खरीदा, तो ये पैसा उनका फर्म्स के पास चला गया, है ना। कंजप्शन प्लस नेट एक्सपोर्ट्स, यानी कि फर्म ने कोई सामान बाहर भेजा और जो भाई डोमेस्टिक कंजप्शन हो रहा है तो उससे उनको पैसा मिलता है। उसके बाद में हाउस होल्ड्स के पास अगर जो प्राइवेट सेविंग्स होती हैं उन सेविंग्स को वो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस में रखते हैं, और ये फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस क्या करते हैं, फर्म्स वगैरह में इन्वेस्टमेंट करते हैं, लोन्स वगैरह देते हैं, वगैरह वगैरह करते हैं। सिमिलरली हाउस होल्ड्स कई बार इंपोर्ट भी करते हैं, तो बाकी दुनिया से जब वो इंपोर्ट करते हैं और बाकी दुनिया जब एक्सपोर्ट करती है तो भाई अगेन फर्म्स के पास में पैसा आता है। और ये रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड यानी कि बाहर के जो लोग हैं वो बोरोइंग भी लेते हैं दूसरे से, इंडिया से भी बोरोइंग ले सकते हैं यानी कि फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से, तो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन का पैसा अगेन फर्म्स में जा सकता है। और दूसरी तरफ जब फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन गवर्नमेंट से बोरोइंग लेते हैं तो भाई गवर्नमेंट से पैसा लिया और गवर्नमेंट भी कई बार गवर्नमेंट परचेजेस के थ्रू फर्म्स में पैसा लगाती है।
फर्म्स टैक्सेस के थ्रू गवर्नमेंट को पैसा देते हैं और गवर्नमेंट ट्रांसफर्स यानी कि अलाउंसेस या बाकी बहुत सारी चीजें होती है, एफ डी वेफ डी, इन सब के थ्रू हाउस होल्ड्स को पैसा देती है। तो पैसा जो है वो आपका घूम रहा है, ठीक है, एक जगह से दूसरी जगह आपका घूम रहा है। अब over a period of time चार तरीके जो है वो आपके कैलकुलेट किए गए हैं किसी भी नेशन की इनकम को कैलकुलेट करने के लिए। चार मेथड्स डेवलप किए गए हैं इकोनॉमिक्स के द्वारा। ये जो चार तरीके हैं ना, ये नेशनल की किसी भी नेशन की इनकम को अलग अलग तरीकों से जोड़ते हैं, लाइक जीडीपी से, ठीक है, जीएनपी से भी जोड़ लेते हैं, एनडीपी से भी जोड़ लेते हैं और एनएनपी भी आ जाता है, ठीक है। अब अगर हम सिर्फ जीडीपी की बात करें तो जीडीपी क्या करता है, जीडीपी फ्लो ऑफ मनी को मेजर करता है, किसी भी इकोनॉमी में कितने पैसे का बहाव है, है ना, और ये कंप्यूट किया जा सकता है किसी भी इकोनॉमी में इन तीनों तरीकों से। कैसे भाई, आप आउटपुट मेथड, इनकम मेथड और एक्सपेंडिचर मेथड, ठीक है। जैसे अगर हम टोटल एक्सपेंडिचर की बात करें तो भाई टोटल एक्सपेंडिचर हाउस होल्ड्स का कितना हुआ है, इससे भी कैलकुलेट कर सकते हैं। टोटल इनकम मेथड को भी देख सकते हैं भाई हम, इसमें वेजेस, रेंट और प्रॉफिट जो फर्म्स के द्वारा आपकी पे की गई है वो आ जाता है। और total value of final goods यानी कि आउटपुट मेथड के द्वारा भी हम इसको देख सकते हैं कि कितनी टोटल वैल्यू रही है फाइनल गुड्स और सर्विसेज की जो कि इकोनॉमी में प्रोड्यूस किए गए। तो इसको आउटपुट मेथड या फिर इसको वैल्यू एडेड मेथड भी कहा जाता है, ठीक है। तो सारे का सारा एक्सपेंडिचर जो इकोनॉमी में है वो किसी ना किसी की इनकम तो बन ही जाता है ना, किसी का खर्चा किसी की इनकम बन ही जाएगा, ये भाई हम सबको पता है ना। तो जीडीपी आपकी सेम रहेगी रिगार्डलेस ऑफ कि हम उसको कैसे कंप्यूट करें। कोई भी मेथड से कर लीजिए, कोई मेथड कन्वीनियंट पड़ जाता है, कोई इनकन्वीनियंट पड़ जाता है, लेकिन जीडीपी आपकी सेम रहेगी। अब ये जीडीपी क्या है, तो जीडीपी यानी कि ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट होता है टोटल मार्केट वैल्यू। किस चीज की टोटल मार्केट वैल्यू होती है भाई, ये रहती है आपकी टोटल मार्केट वैल्यू सारे फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज की जो कि प्रोड्यूस किए गए हैं किसी भी इकोनॉमी में, है ना। किसी भी एक इकोनॉमी की बात कर लेते हैं, उसके अंदर एक given period of time, for example एक साल हो जाता है हमारा, उसके अंदर भाई कितना प्रोड्यूस किया गया है। तो जैसे एग्जांपल अगर हम बात करें, इंडिया का जो फाइनेंशियल ईयर रहता है वो आपका फर्स्ट अप्रैल से स्टार्ट होता है। जैसे अगर अभी हम बात करें फाइनेंशियल ईयर 2024-2025, फर्स्ट अप्रैल 2024 से स्टार्ट हुआ है, 31 मार्च 2025 को खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो मतलब जितना भी वैल्यू आपका फाइनल गुड्स और सर्विसेज का है जो कि इंडिया की ज्योग्राफिक बाउंड्री पे प्रोड्यूस किया गया है, उसमें आपकी नेशनलिटी मायने नहीं रखती। कोई भी इंडिविजुअल या फिर कोई भी फर्म वो कहीं भी बिलोंग करे, लेकिन अगर वो इंडिया की टेरिटोरी में कोई भी प्रोडक्शन कर रही है तो भाई उसके फाइनल गुड्स की वैल्यू को इसमें काउंट किया जाए। जैसे कि भाई इंडिया के अंदर अगर किसी जापानीज कंट्री ने, सॉरी जापानीज कंपनी ने इंडिया के टेरिटरी के अंदर कार का मैन्युफैक्चरिंग किया है तो इसको हम जीडीपी में डालेंगे। लेकिन अगर इंडिया के किसी कंपनी ने, फॉर एग्जांपल अगर हम टाटा की बात करें, टाटा ने जाके यूके में जगुआर कार्स का प्रोडक्शन किया है, तो भाई वो इंडिया की जीडीपी में काउंट नहीं किया जाएगा। यानी कि इसमें सिर्फ आपका फाइनल आउटपुट ऐसे गुड्स और सर्विसेज का काउंट किया जाता है। इस रूल में ये चीज बताई गई है साफ साफ कि सिर्फ हमारे जो फाइनल गुड्स हैं, यानी कि जो एंड स्टेज गुड्स है, जो कंज्यूमर डायरेक्टली अब इनको कंज्यूम करेंगे, जो फिनिश्ड गुड्स हैं, उनको ही काउंट किया जाएगा, ताकि आपका डबल काउंटिंग ना हो जाए, डबल काउंटिंग या ट्रिपल काउंटिंग रॉ मटेरियल्स की ना हो जाए, इंटरमीडिएट प्रोडक्ट्स की या फाइनल प्रोडक्ट्स की। देखो यार सीधी सी बात है ना, आप ऐसा तो नहीं करेंगे ना कि सबसे पहले आपने किसी बंदे ने रॉ मटेरियल किसी को बेचा, आपने उसकी वैल्यू कैलकुलेट कर ली, फिर उसके बाद वो इंटरमीडिएट लेवल पे पहुंचा, उससे कुछ और बनाया जा रहा है, तो भाई आपने उसकी वैल्यू भी कैलकुलेट कर ली, और फिर जब वो फाइनल गुड बन के तैयार हो गए तो आपने उसकी वैल्यू भी कैलकुलेट कर ली। तो भाई यहाँ पर तो उसको तीन बार बेचा गया है ना। जब आपको फाइनल, देखो जब बंदा रॉ मटेरियल आपका इंटरमीडिएट को बेचेगा तो अपनी कॉस्ट उसमें इंक्लूड कर लेगा, और जब इंटरमीडिएट फाइनल को बेचेगा तो वो रॉ मटेरियल की कॉस्ट भी उसमें इंक्लूड करके देगा। तो अगर आप अलग अलग इंडिपेंडेंटली तीनों को काउंट करोगे तो फिर हमारी डबल काउंटिंग या फिर ट्रिपल काउंटिंग फाइनल प्रोडक्ट्स की हो सकती है, है ना। जैसे कि कोई भी हम ऑटोमोबाइल ले लें या फिर कोई भी कार वगैरह ले लेते हैं, तो इसके अंदर स्टील की वैल्यू ऑलरेडी कैलकुलेट की जाती है, ग्लास की वैल्यू ऑलरेडी कैलकुलेट की जाती है, रबर या बाकी कंपोनेंट जो उसमें लगे हुए हैं जो उसको बनाने के लिए यूज किए गए हैं उनकी वैल्यू ऑलरेडी कैलकुलेट करने के बाद ही तो मार्केट में उसको रखा जाता है। जब बोला जाता है कि भाई इसकी ऑन रोड प्राइस इतनी है, तो अगर मान लीजिए किसी बाइक की या किसी कार की ऑन रोड प्राइस दस लाख है, तो उस दस लाख के अंदर उसके टायर, स्टील सब कुछ आ जाता है, है ना। उसमें अगर आप दस लाख उसकी ये वैल्यू रख देंगे, फिर आप इसमें स्टील की प्राइस जोड़ेंगे, फलाने की प्राइस जोड़ेंगे, ढिकाने की प्राइस जोड़ेंगे, तो वो रीजनेबल सिचुएशन नहीं होगी। वहीं अगर हम टू बी प्रिसाइज अगर हम मतलब कि डिफाइन करना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल हम फाइनल आउटपुट की बात करते हैं कि फाइनल आउटपुट क्या होता है, तो फाइनल आउटपुट यानी कि गुड्स और सर्विसेज जिसको आपने फाइनल यूज के लिए कंज्यूमर के द्वारा खरीदा गया है, है ना। और वहीं अगर हमारे इंटरमीडिएट्स जो गुड्स आ जाते हैं, ठीक है, या फिर रॉ मटेरियल्स आ जाते हैं, या फिर फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शंस आ जाते हैं, इनका मतलब होता है ऐसे प्रोडक्ट्स जिनको आपका इनपुट के लिए यूज किया जा रहा है। इन प्रोडक्ट्स को आप किसी और जगह प्रोडक्शन में इनपुट के तौर पे यूज कर रहे हैं, है ना। तो फिर डबल काउंटिंग को रोकने के लिए दो तरीके आ जाते हैं। पहला तो ये कि आप सिर्फ फाइनल प्रोडक्ट जो है उसकी वैल्यू को ही कैलकुलेट कीजिए, ठीक है। दूसरा आप क्या कर सकते हैं कि भाई हर स्टेज पे, स्टेज वन आपकी रॉ मटेरियल वाली आ गई, स्टेज टू आपकी इंटरमीडिएट वाली आ गई, और स्टेज थ्री आपकी फाइनल प्रोडक्ट वाली आ गई। आप हर स्टेज पे जो वैल्यू का एडिशन किया जा रहा है आप उनको कैलकुलेट कीजिए from beginning to the end, है ना। और स्पेसिफिकली आप उसके बाद क्या कर दीजिए, फाइनल वैल्यू जो उसकी सेल के लिए, फॉर एग्जांपल आपने फाइनल वैल्यू दस लाख इसकी सेल की रख दी, और stage one, stage two, stage three को मिला के नौ लाख रुपए आ रहे हैं, तो दस में से नौ लाख रुपए आप माइनस कर सकते हैं, ठीक है। इससे पता चल जाएगा कि इसकी मार्केटिंग की वैल्यू या फिर लास्ट वाली जो इसकी फाइनल वैल्यू है वो कितनी आ रही है, यानी कि नौ लाख रुपए आपके इन तीनों स्टेजेस में लग चुके हैं, यानी कि stage one, stage two, stage three की अलग अलग वैल्यू भी आपको पता चल पा रही है। तो इस तरीके से डबल काउंटिंग आपकी रोकी जाती है। अब उसके बाद कंसेप्ट आएगा रियल जीडीपी या फिर नॉमिनल जीडीपी का। तो देखो भाई, सबसे पहले हमारा नॉमिनल जीडीपी क्या हो। नॉमिनल जीडीपी का सिंपल सा मतलब होता है कोई भी भाई हमारा जो करंट ईयर है, करंट ईयर जो है प्रोडक्शन का, ठीक है, किसके प्रोडक्शन का, करंट ईयर और हमारा गुड्स और सर्विसेज के प्रोडक्शन का, इनकी वैल्यू आपकी करंट ईयर के बेसिस पे ली जाती है, करंट ईयर प्राइसेस के बेसिस पे ली जाती है। जैसे 2024 2025 हो गया अभी करंट वाला, तो अभी की जो जीडीपी आपकी कैलकुलेट की जाएगी वो नॉमिनल पे होती है। लेकिन दूसरा जो रियल कंसेप्ट आता है वो आता है रियल जीडीपी। रियल जीडीपी का मतलब ये होता है कि जो करंट ईयर ऑफ प्रोडक्शन होता है गुड्स और सर्विसेज का, उसको आपका वैल्यू किया जाता है बेस ईयर की प्राइसेस पे, ठीक है, यानी कि बेस ईयर की प्राइसेस आपकी कांस्टेंट होती है। नॉर्मली होता क्या है कि आपका एक स्पेसिफिक ईयर चूज कर लिया जाता है, फॉर एग्जांपल 2016 और 2017 चूज कर लिया गया। अब उस दौरान चीजों की वैल्यू कितनी थी, है ना, और 2024 और 2025 में उसके कंपैरिजन में कितनी वैल्यू थी, तो उसके बेसिस पे आपका कैलकुलेट किया जाता है, ना कि अभी के बेसिस पे कैलकुलेट किया जाता है। अब रियल जीडीपी एक मच बेटर वे जीडीपी को कैलकुलेट करने की क्यों आ जाती है, क्योंकि किसी पर्टिकुलर ईयर में आपका जो प्राइसेस हैं, जो जीडीपी है, वो जनरली ब्लोटेड हो सकती है, यानी कि ज़्यादा आपकी उसके जो नंबर्स वगैरह हैं वो आपको ज़्यादा भी दिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि हाई रेट ऑफ इन्फ्लेशन हो सकता है कि उस पर्टिकुलर ईयर में महंगाई बहुत बढ़ गई हो, ग्रोथ एकदम से इकोनॉमी में बढ़ गई हो, है ना, तो भाई उसकी वजह से आपकी ज़्यादा प्राइसेस आ सकती हैं। लेकिन रियल जीडीपी में क्या होता है कि हमें ये डिटरमाइन करने का मौका मिलता है कि प्रोडक्शन अगर इंक्रीज हुआ है या फिर प्रोडक्शन आपका जो डिक्रीज हुआ है, इन्फ्लेशन आपका बढ़ा है या फिर घटा है, ठीक है, उन सब में हम एक पर्टिकुलर ईयर को रेफरेंस में रख के देखते हैं कि भाई परचेसिंग पावर एक्चुअली में करेंसी की है कैसी। आप इसको ऐसे समझ लीजिए कि over the period of time इसको एक एवरेज के तौर पे देखा जाता है, तो एवरेज हमें एक स्पेसिफिक सही वैल्यू देता है, है ना। हर साल दर साल भाई हमारी जीडीपी के क्या प्राइसेस आ रही है, तो उससे हमें पता चलता है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एक छोटा सा न्यूमेरिकल टाइप का एग्जाम्पल दे देता हूँ। जैसे कि हम किसी एक ऐसी इकोनॉमी को देख लीजिए जहां पर सिर्फ एप्पल ही प्रोड्यूस किए जाए, है ना। अब फॉर एग्जांपल 2010 में क्या हुआ कि भाई 100 एप्पल आपके प्रोड्यूस किए गए इकोनॉमी में, और हर एप्पल की कॉस्ट कितनी थी, वन डॉलर, एक डॉलर का एक एप्पल आ रहा था, ठीक है। तो जो हमारी नॉमिनल जीडीपी हो जाएगी उस इकोनॉमी की 2010 के हिसाब से, वो आपकी वन इंटू हंड्रेड करेंगे तो भाई हमारी हो जाएगी हंड्रेड डॉलर्स, ठीक है। अब पाँच साल बाद 2015 में क्या होता है कि भाई एप्पल्स का प्रोडक्शन घट के रह गया है 50, ठीक है, 50 एप्पल्स पर ईयर आपके प्रोड्यूस किए जा रहे हैं, लेकिन प्राइसेस जो है वो उनकी तीन डॉलर में बढ़ चुकी है, ठीक है। तो अब अगर हम यहाँ पे नॉमिनल जीडीपी को कैलकुलेट करेंगे तो वो थ्री इंटू फिफ्टी हो जाएगा वन फिफ्टी डॉलर, ठीक है, वन फिफ्टी डॉलर हो गया। यानी कि हमारा प्रोडक्शन भले ही कम हो गया हो लेकिन जीडीपी के नंबर्स में आपको इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है। अब हमने क्या कर दिया, हमने 2010 को बेस ईयर के तौर पे डिजिग्नेट कर दी। ये हमारा क्या है, ये हमारा बेस ईयर है, है ना। तो रियल जीडीपी जो आपकी 2010 के लिए है वो तो सौ रुपए ही रहेगी, है ना। लेकिन 2015 के लिए अगर हम रियल जीडीपी देखेंगे तो फिर वो आपका क्या होगा कि यानी कि इसकी प्राइसेस को हम इसकी प्राइसेस से, सॉरी इसकी प्रोडक्शन को हम इसकी प्राइसेस से मल्टीप्लाई करेंगे, वन इंटू फिफ्टी किया जाएगा और हमारे पास आएगा फिफ्टी डॉलर, ठीक है। तो मतलब अब देखा जा रहा है कि भाई रियल जीडीपी में डिक्लाइन देखा गया है, है ना। क्यों डिक्लाइन देखा गया है? क्योंकि प्रोडक्शन जो है उसमें डिक्लाइन हो, ठीक है। तो रियल जीडीपी आपकी एक बेटर पिक्चर देती है इकोनॉमी की और रादर देन नॉमिनल जीडीपी। फिर उसके बाद जीएनपी या फिर ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट का जो कंसेप्ट आता है उसमें हमें क्या पता चलता है, जो जीएनपी का या फिर ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट का कंसेप्ट है और जीडीपी का, ये आपकी बहुत क्लोजली रिलेटेड है, ठीक है। जीडीपी के मैंने मैंने बारे में क्या बताया था कि भाई इसमें कंट्री की बाउंड्री को देखा जाता है कि भाई कंट्री की बाउंड्री के अंदर कितना आपका गुड्स और सर्विसेज का प्रोडक्शन किया गया है, सिटीजन्स और फॉरेनर्स दोनों को इसमें काउंट कर लिया जाता है भाई, है ना। अब बस कंट्री की बाउंड्री के अंदर आप जो है वो सब कुछ कर रहे हैं। लेकिन जीएनपी क्या होता है भाई हमारा, जीएनपी सॉरी जीडीपी आपका बेसिकली इस चीज पे फोकस करता है कि भाई आउटपुट कहाँ प्रोड्यूस हुआ है ना, वेयर it is produce, किसने प्रोड्यूस किया है, इससे उनको मतलब नहीं पड़ता। लेकिन जीएनपी रहता है आपका measure of the value of output जो कि किसी देश के नेशनल्स ने प्रोड्यूस किया हो, है ना, किसी देश की सिटीजन्स ने प्रोड्यूस किया हो। अब ये प्रोड्यूस कहीं भी किया हो उससे उनको मतलब नहीं पड़ता, है ना। यहाँ पर ये लोग बाउंड्री को नहीं मानते, ये लोग बाउंड्री को नहीं मानते, ठीक है। तो जीएनपी जो आपका रहता है ये इंडियन सिटीजन्स के आउटपुट को देखता है जो इंडिया के अंदर भी आ जाता है, विद इन इंडिया और आउटसाइड इंडिया दोनों में आ जाता है, ठीक है। सिंपल शब्दों में कहा जाए तो कुछ एग्जांपल्स हमारे आ जाते हैं, जैसे कि माइक्रोसॉफ्ट को ले लीजिए आप। माइक्रोसॉफ्ट हमारी यूएस की फर्म है, है ना। जब ये अपने ऑफिस को, प्रोडक्शन यूटिलिटी को इंडिया में खोलती है तो इसका जो आउटपुट आपका आएगा उस आउटपुट की वैल्यू को हम इंडिया की जीडीपी में शामिल करेंगे, है ना। लेकिन इसको इंडिया की जीएनपी में शामिल नहीं करेंगे क्योंकि इंडिया के लिए फॉरेनर्स आ गए। सिमिलरली जब इंडियन कंपनीज, कुछ कंपनीज जो है वो अपनी सर्विसेज यूएस या किसी और कंट्री में जाके देती हैं तो उनकी जो सर्विसेज की वैल्यू है वो जीडीपी में काउंट नहीं होगी, लेकिन जीएनपी में उनको काउंट किया जाएगा, ठीक है। तो जीडीपी का मतलब होता है प्रोडक्शन कहाँ हो रहा है, जीएनपी का मतलब होता है कौन प्रोड्यूस इनको कर रहा है। अब जीएनपी की एक सिंपल सी भाई हमारी इक्वेशन आ जाती है जिसको कहा जाता है GDP plus net factor income, net factor income from abroad. क्या है ये, ठीक है। तो इकोनॉमी के केस में जो आपके एफडीआई फॉरेस्ट फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जो है उनका इनफ्लो किसी देश में आता है, है ना, बाहर से पैसा आ रहा है, और कई बार क्या होता है कि अंदर से पैसा भी बाहर जा रहा है, तो मतलब कि पैसा एफडीआई का ज्यादा आ रहा है और अंदर से पैसा एफडीआई दूसरी कंट्री के एफडीआई के लिए कम जा रहा है। तो उस केस में जो आपकी जीडीपी है वो क्या रहेगी, वो आपकी जनरली जीएनपी से ज्यादा रहेगी, क्योंकि बाहर का पैसा अंदर आ रहा है ना और एफडीआई जो है वो बाहर कम जा रहा है, तो मतलब कि आ, मतलब हमारे वाले लोग बाहर आ, कम जा रहे हैं एफडीआई करने के लिए और बाहर का पैसा भाई हमारे अंदर आ रहा है, तो ऑफकोर्स ये बात है कि भाई सॉरी जीडीपी आपका जो है वो जीएनपी से ज्यादा रहेगा इस केस में, ठीक है। दूसरी तरफ अगर भाई किसी भी इकोनॉमी में जो नेशनल्स हैं वो बाहर जा रहे हैं, हमारे जो सिटीजन्स हैं वो किसी बाहर वाली कंट्री में मूव कर रहे हैं, अब्रॉड मूव कर रहे हैं और वहां पर वो अच्छी खासी इकोनॉमिक एक्टिविटीज कर रहे हैं, है ना। तो जब इकोनॉमिक एक्टिविटीज वो कर रहे हैं, आ, किसके कंपैरिजन में अच्छी खासी इकोनॉमिक एक्टिविटी कर रहे हैं, उन फॉरेनर्स के कंपैरिजन में जो कि इंडिया आ रहे हैं और इंडिया आके इकोनॉमिक एक्टिविटीज कर रहे हैं। तो हमारे सिटीजन जो बाहर इकोनॉमिक एक्टिविटी कर रहे हैं वो अगर फॉरेनर्स जो इंडिया में आके इकोनॉमिक एक्टिविटी कर रहे हैं उससे ज्यादा है, तो उस केस में ऑफकोर्स ये बात है कि जीएनपी जीडीपी से ज्यादा हो जाएगा। इंडिया के केस में हमारा जो जीएनपी है वो जनरली जीडीपी से लोअर रहता है। क्यों? क्योंकि जो नेट इनकम अब्रॉड से आती है वो हमेशा निगेटिव रहती है इंडिया में, ठीक है। हालांकि जीडीपी को economist all across the world use करते हैं, ठीक है। कुछ इकोनॉमिस्ट इसको क्रिटिसाइज भी करते हैं कि भाई इससे किसी भी नेशन की इकोनॉमी की ट्रू स्टेट पता नहीं चलती। यानी कि जीडीपी क्या करता है, जीडीपी आपका प्रॉफिट्स को देखता है, है ना। जीडीपी उन प्रॉफिट्स को भी देखता है जो कि ओवरसीज कंपनी ने किसी देश में कमाए हो। फॉर एग्जांपल ओवरसीज कंपनीज ने इंडिया में कुछ कमाया हो और फिर वो इस पैसे को क्या करते हैं, रेमिटेंसेस के थ्रू अपनी होम कंट्री में भेज देते हैं, है ना, फॉरेन इन्वेस्टर्स तक भेज देते हैं। तो ये जो रेमिटेड प्रॉफिट्स होते हैं ना, ये आपके जनरली उनसे बहुत ज्यादा होते हैं जो कि किसी नेशन के ओवरसीज सिटीजन भाई कहीं और कमा रहे हैं, है ना। भाई कोई कंपनी इंडिया में आई, उन्होंने बहुत सारा पैसा कमाया, उस पैसे को उन्होंने वापस अपने देश में भेज दिया। अब इसको काउंट तो हमने जीडीपी में कर लिया, लेकिन इसने हमें कोई फर्क फायदा नहीं दी, है ना। और बजाय आपके वो हमारे जो इंडिया के जो सिटीजन्स हैं वो क्या कर रहे हैं भाई, बाहर कहीं जा रहे हैं, वहां पे अपने एसेट्स क्रिएट कर रहे हैं, वहां पर कमाई कर रहे हैं, उसको हम जीएनपी में तो काउंट कर लेते हैं, लेकिन भाई वो वो भी हमारे <laughs> क्या कर रहा है, वो भी हमारे लिए पैसा काम का नहीं आ रहा है, है ना। तो इस केस में जो जीएनपी है भाई हमारा, वो आपका जीडीपी से कम हो जाएगा, क्योंकि बाहर वाले लोग जो रेमिटेंसेस कर रहे हैं वो आपके ज्यादा आ जा रहे हैं, ठीक है।
तो ये जो डिफरेंसेस आपके जीडीपी और जीएनपी के बीच में आ रहा है, ये पता चलता है कि भाई आउटसाइड नेशन हमारे ऊपर कितना डिपेंडेंट है, कि हमारे प्रोडक्ट्स के लिए कितना ज़्यादा डिपेंडेंट है, है ना, और हम वर्ल्ड पे कितना ज़्यादा डिपेंडेंट है, ये भाई ये चीज़ सामने आपको पता चलती है। अब उसके बाद देखेंगे कि भाई net factor income from abroad होता क्या है, है ना। N F I A, N F I A का मतलब होता है जो aggregate amount that a country citizen and companies earn abroad, जो भाई हमारे सिटीजन बाहर कमा रहे हैं, है ना, और aggregate amount that the foreign citizens and overseas companies जो कि भाई इंडिया में कमा रहे हैं, इनके बीच का जो डिफरेंस है वो एन एफ आई ए में आ जाएगा, ठीक है। तो एन एफ आई ए का मतलब होता है G N P minus G D P. Net foreign factor income ज्यादातर कंट्रीज में बहुत छोटी होती है, क्योंकि फैक्टर पेमेंट्स जो भाई सिटीजन्स के द्वारा अर्न की जाती है और जो फॉरेनर्स के द्वारा आपकी आप, उनको पे की जाती है, वो जनरली एक दूसरे को बैलेंस कर देती है। अब एक और सवाल जो सामने उठता है वो ये कि why GDP is the most acceptable indicator world wide, है ना। जीडीपी, जीडीपी जो है भाई वो आपका सबसे एक्सेप्टेबल इंडिकेटर वर्ल्ड वाइड क्यों लिया जाता है? तो देखो भाई ये जो जीडीपी ग्रोथ होती है, है ना, ये इकोनॉमिक ग्रोथ का मेजर होता है, ये मेजर कंट्रीब्यूटर होता है वेलफेयर में और जीडीपी में। मतलब ये आपका कोरिलेट किया जाता है बहुत सारे अलग अलग डेवलपमेंटल मेजर्स के साथ में, जैसे कि भाई हमारा लिटरेसी हो गया, लिटरेसी के साथ साथ में आपके हेल्थ केयर के जो प्रोविजंस हो गए, ठीक है, ये सारे इसी के साथ में ले लिए जाते हैं। करंटली डिफाइंड अगर देखा जाए तो ये क्लियर कट मेथोडोलॉजी है जिसको रिलेटिवली इजी है कैलकुलेट करना। Money mathematic, mathematical accounting calculation basically एक एस्टेब्लिश्ड मेथोडोलॉजी है। इसका ऑब्जेक्टिव जो रहता है आपका इसके uh, की स्पेसिफिक है, है? पोस्ट की भाई दूसरी चीजें होती हैं लाइक हैप्पीनेस हो गया, पॉलिटिकल फ्रीडम हो गया, ये काफी ज्यादा सब्जेक्टिव होती है और इनको मेजर करना बहुत मुश्किल होता है और ये country to country, perspective to perspective आपका वेरी करती है, ठीक है। फिर उसके बाद कंसेप्ट आता है भाई डेप्रिसिएशन का। अब डेप्रिसिएशन का कंसेप्ट मेरे ख्याल से आप सबको बहुत अच्छे से पता हो। देखो प्रोसेस ऑफ प्रोडक्शन में क्या होता है कि सारी की सारी मशीन्स और इक्विपमेंट्स उनको हम कुछ और गुड्स प्रोड्यूस करने के लिए यूज करते हैं। अब उनमें कुछ ना कुछ वेयर एंड टेयर तो होता ही है, है ना। तो इकोनॉमिक टर्म्स में सीधी सीधी बात है कि भाई ये जो कैपिटल का लॉस हुआ है, ये जो लॉस ऑफ कैपिटल हुआ है, इसी को कहा जाता है डेप्रिसिएशन, है ना। देखो भाई आपने क्या किया, आपने कोई भी सामान खरीदा, फॉर एग्जांपल आपने शोरूम से एक नई गाड़ी खरीदी, वो गाड़ी दस लाख की आ रही है।
शोरूम से आप उसको रोड पे ले आए, रोड पे ले लाने के बाद अब आपका बदल गया मन कि भाई मुझे तो इसको जो है नहीं चलाना। आपने इसको बेचने की कोशिश की, वही गाड़ी आपकी दस लाख में तो बहुत कम ही जाएगी, नौ लाख नब्बे हजार में बंदा ले लेगा, साढ़े नौ लाख में ले लेगा, नौ लाख में लेगा, मतलब जितनी भी ज़्यादा कम हो सकता है बंदा उसकी वैल्यू लगाएगा और वो भाई इसको उस पर नहीं लेगा। चलो मैं दूसरा एग्जाम्पल दे देता हूँ कि भाई आपने गाड़ी उठाई, गाड़ी उठाने के बाद आपने उसको एक साल तक चलाया, एक साल तक चलाने के बाद आपने इसको बेचने की कोशिश की, अब उसकी जो रेट है दस लाख नहीं जाएगी। क्यों नहीं जाएगी? क्योंकि उसके अंदर जो वेयर एंड टेयर हुआ है, है ना, उस वेयर एंड टेयर की वजह से उसकी जो वैल्यू है ऑन रोड वो कम आ जाएगी, इसी को डेप्रिसिएशन कहा जाता है। ठीक है, तो इकोनॉमी में हमारा डेप्रिसिएशन वेयर एंड टेयर की वजह से भी होता है, न्यू टेक्नोलॉजी की वजह से भी होता है, पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस की वजह से भी होता है। जैसे भाई ये सौ डॉलर का घर है, आसपास चोरियां चकारियां ज़्यादा बढ़ने लगी है ना, तो क्या होगा, उसकी वैल्यू हो जाएगी कम। कुछ सिटी होते हैं ना, सिटी में पॉश इलाके होते हैं और कुछ हमारे नॉर्मल इलाके होते हैं। पॉश इलाकों में रियल एस्टेट में बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी होती है, नॉर्मल इलाकों में इतना ज़्यादा बढ़ोतरी नहीं होती। ये सब आपका डेप्रिसिएशन की वजह से ही होता है। ठीक है, तो as a part of capital goods जो कि इकोनॉमी में प्रोड्यूस किए जाते हैं उनको जनरली हम यूज करते हैं इस वेयर एंड टेयर को रिप्लेस करने के लिए। ठीक है, अदरवाइज जो प्रोडक्टिव कैपेसिटी है नेशन की वो खत्म हो जाएगी। रिप्लेसमेंट जो आपका कैपिटल फॉर्म में आता है उसको कहा जाता है कैपिटल कंजप्शन अलाउंस, यानी कि वो ये आपका वो पैसा है या फिर जो कैप, वो कैपिटल है जिससे वेयर एंड टेयर को रिप्लेस किया जा रहा है। इस सिनेरियो में देखेंगे तो इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर आपका फर्म्स का तो कुछ खर्चा होता है, यानी कि जो इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर है फर्म्स का वो हमारा दो चीज़ों से एक्सपेंडिचर वो हमारा दो चीज़ों से बना हुआ है। किस किस चीज़ों से बना हुआ है? पह-, पहला पार्ट आपका आ जाता है कि भाई उनको जब नया सामान खरीदना पड़ता है, है ना, मतलब बाय न्यू कैपिटल गुड्स, है ना, एंड मशीनरी फॉर प्रोडक्शन, इसको कहा जाता है नेट इन्वेस्टमेंट। ठीक है, मतलब कि सीधी सी बात है ना भाई, आपको वेयर एंड टेयर को रिप्लेस करना है तो आप क्या करेंगे, कोई चीज़ पुरानी हो चुकी है तो अपने नए गुड्स या मशीनरी को खरीदा, इसको नेट इन्वेस्टमेंट कहा जाता है क्योंकि प्रोडक्शन कैपेसिटी फर्म्स की अब एक्सपेंड की जा सकती है। ठीक है, दूसरा तरीका होता है जब आप रिप्लेस करते हैं यूज्ड अप कैपिटल गुड्स और मेंटेनेंस रहता है एग्जिस्टिंग गुड्स कैपिटल गुड्स का, है ना, maintenance of existing capital goods का कर रहे हैं या फिर आप उनको रिप्लेस कर रहे हैं यूज्ड अप को, जो आपके कैपिटल गुड्स है उनको आप रिप्लेस कर रहे हैं, तब अब आपका जो खर्चा होता है इसको कहा जाता है डेप्रीसिएशन एक्सपेंडिचर। ठीक है, डेप्रीसिएशन की वजह से जो आपका खर्चा हुआ है। ठीक है, तो ये जो टोटल इन्वेस्टमेंट फर्म्स के द्वारा किया जाता है, जो इन दोनों अमाउंट्स को टोटल मिला के बनता है, उसको हम बोलते हैं ग्रॉस इन्वेस्टमेंट।
तो मतलब ग्रॉस इन्वेस्टमेंट आपका बन जाता है नेट इन्वेस्टमेंट प्लस डेप्रिसिएशन, ठीक है। अब उसके बाद में ये जो net investment is equal to gross investment minus depreciation, मतलब इस, इस इक्वेशन को आप कैसे भी लिख सकते हैं। अगर इस इक्वेशन को देखा जाए तो ये जो नेट इन्वेस्टमेंट है आपका, ये प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ा देता है, आ, किसी भी फर्म की, किसी भी कंपनी की आउटपुट बढ़ा देता है अगर ये पॉजिटिव होता है तो, है ना। और ये इजीली वेरीफाई किया जा सकता है एक सिंगल प्लांट के लेवल। एक सिंगल आप इंडस्ट्री में चले जाइए, किसी सिंगल प्लांट को पिक कीजिए और यहाँ पर आप देखिए कि भाई कितनी नई मशीन जो है वो आपकी सेटअप की गई, किसी पर्टिकुलर ईयर में कितनी नई मशीन आपकी लगाई गई हैं, वो आपका उन मशीन से ज़्यादा होना चाहिए जो कि उस पर्टिकुलर ईयर में यूज की गई, है ना। तो गवर्नमेंट क्या करती है, गवर्नमेंट डिसाइड करती है, अनाउंस करती है रेट्स का कि भाई जिसके द्वारा एसेट्स डिप्रिशिएट करते हैं, एक लिस्ट पब्लिश, पब्लिश की जाती है और उसको अलग-अलग सेक्टर्स हमारी इकोनॉमी के यूज करते हैं डिटरमाइन करने के लिए कि भाई अलग-अलग एसेट्स का डिप्रिसिएशन का लेवल कितना पहुंचा है। फिर एक कंसेप्ट आता है एनडीपी या फिर नॉट नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट का। एनडीपी का सीधा सा मतलब आ जाता है भाई ये हमारी वो जीडीपी होती है जिसको आप कैलकुलेट करते हैं जब आप डेप्रिसिएशन को एडजस्ट कर लेते हैं। डेप्रिसिएशन की वैल्यू आप सीधी सी बात है जीडीपी में से वेयर एंड टेयर जो है हैं, इसी वजह से क्या होता है भाई हमारा एनडीपी सामने आता है। मतलब ये नेट फॉर्म होता है हमारे जीडीपी का, जीडीपी में से माइनस आप कर देंगे total value of depreciation. Depreciation का मतलब होता है जितना भी भाई हमारा वेयर एंड टेयर की वैल्यू है आप उसको हटा दीजिए, है ना, जो कि पिछले एक साल में एसेट्स में हुआ है जब गुड्स और सर्विसेज को प्रोड्यूस किया जा रहा, ठीक है। तो NDP is equal to GDP minus depreciation. NDP किसी भी इकोनॉमी का जो रहता है वो हमेशा जीडीपी से क्या रहता है, वो हमेशा जीडीपी से कम रहता है, क्योंकि डेप्रिसिएशन जो है आपका वो कभी भी जीरो नहीं हो सकता, वो हमेशा कुछ ना कुछ पॉजिटिव रहेगा ही रहेगा। फिर उसके बाद आता है एनएनपी या फिर net national product. Net national product आपका एनएनपी ये आपका जीएनपी के बराबर रहता है, बट उसमें से आप माइनस कर देंगे डेप्रिसिएशन। डेप्रिसिएशन को आप जीएनपी में से भी माइनस कर रहे हैं तब जाके हमारी एनएनपी की वैल्यू आती है, ठीक है। सिंपल शब्दों में कहा जाए तो NNP will be equal to GDP plus income from abroad, है ना, माइनस डेप्रिसिएशन कर देंगे। तो ये जो एनडीपी और एनएनपी के जो हमारे कंसेप्ट्स आते हैं इसके द्वारा अलग-अलग इकोनॉमीज को मेजर किया जाता है, क्योंकि ये जो मेथड है भाई हमारे डेप्रिसिएशन को कैलकुलेट करने का, ये नेशन टू नेशन वेरी करता है। एक असेट किसी एक कंट्री में मूल्यवान हो सकते हैं, दूसरी कंट्री में सेम रेट के साथ में वो वेयर एंड टेयर उनका नहीं बढ़ रहा है या फिर उनका डेप्रिसिएशन नहीं हो रहा है, है ना। तो जब हम एनएनपी को डिवाइड करते हैं किससे, टोटल पॉपुलेशन के साथ, टोटल पॉपुलेशन जो भाई आपकी किसी नेशन की रहती है उसके साथ हम डिवाइड करते हैं, तब हमें पीसीआई की वैल्यू निकल के आती है। पीसीआई रहता है per capita income of a nation, है ना, इनकम पर हेड पर ईयर को कहा जाता है पर कैपिटा इनकम। उसके बाद आएगा market price and factor cost. Market price सबसे पहले क्या होता है, मार्केट प्राइस नाम से पता चल रहा होगा, है ना, मतलब कि सिंपल सी बात कहें तो जो एक्चुअल ट्रांजैक्टेड कॉस्ट रहती है आपकी, actual transacted price of goods and services, यानी कि जो आपके इनडायरेक्ट टैक्सेस इसमें लगे थे जिसके द्वारा प्राइस किसी भी गुड्स की या किसी सब्सिडीज की आपकी बढ़ जाती है, या फिर इसमें जो आपके ये इनडायरेक्ट टैक्सेस इसमें लग गए और इसमें से सब्सिडीज जो आपकी माइनस कर ली जाती है जिसकी वजह से किसी भी गुड्स या सर्विसेज की प्राइस हो जाती है कम। सिंपल सी बात मैं आपको बता देता हूँ, आप बाजार खरीदने गए हैं कोई सामान, मान लीजिए आपने हंड्रेड रुपीज का कोई सामान खरीदा है ना, अब ये हंड्रेड रुपीज का सामान जो आपको मार्केट में दुकान पे मिल रहा है, इसमें वो सारे इनडायरेक्ट टैक्सेस जो है वो जोड़े जाएंगे जो सरकार की तरफ से लगाए थे, कस्टम्स ड्यूटी, फलाना ड्यूटी, अब जो भी ड्यूटीज वगैरह लगा रखी हो वो सारे इसमें जोड़ लिए जाएंगे, है ना। मान लीजिए इसकी जो एक्चुअल कॉस्ट है, एक्चुअल कॉस्ट इसकी आ रही है साठ रुपए, है ना। साठ रुपए के बाद ये जब दुकान पे रखा गया है तो दुकान पे इसकी सौ रुपए प्राइस है। अब सौ रुपए प्राइस इसकी शायद इस वजह से भी हो सकती है कि इसको बाहर से मंगाया हो, तो इसमें इंपोर्ट ड्यूटीज लगाई गई है ना। और अगर फॉर एग्जांपल इसकी मार्केटिंग कॉस्ट, वही यहाँ पे रखने की कॉस्ट, फलाना कॉस्ट, ढिकाना कॉस्ट, जो भी छुपे हुए सारे टैक्सेस उसमें लगा के इसकी प्रॉपर वैल्यू सौ रुपए कर दी है कि भाई ये सौ रुपए का कस्टमर को पड़ जाए, है ना। ये होती है भाई इसकी मार्केट प्राइस। लेकिन अब क्या होता है कि कई बार सरकार सब्सिडी भी दे देती है, सरकार अपनी तरफ से बोल देती है कि भाई इस ये जो आपका प्रोडक्ट है ना, ये सरकार गवर्नमेंट जनता के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है, तो भाई हम इतनी सब्सिडी इसमें दे रहे हैं, हमारी तरफ से रिलीफ रहेगा, है ना। तो सरकार ने इसमें बीस रुपए से अपनी तरफ से सब्सिडी भी दे दी कि भाई कोई भी बंदा खरीदेगा तो आपने इसकी जितनी प्राइस रखी है उसमें से बीस रुपए माइनस करके आप इसको देंगे, तो जनता के लिए अब आपका अस्सी रुपए का पड़ रहा है। तो इसमें इनडायरेक्ट टैक्सेस जोड़ दिए और सब्सिडीज को आपने क्या कर दिया, हटा दिया, है ना। तो फिर हमारी जो प्राइस निकल के सामने आती है वो आपकी आ जाती है अस्सी, इसमें सब्सिडीज भी लगी हुई है और इसमें इनडायरेक्ट टैक्सेस भी आपने लगे हुए हैं, ठीक है। ये मार्केट प्राइस आएगी कि भाई बंदे को कितनी प्राइस पे ये मिल रहा है। अब वहीं अगर हम दूसरी तरफ देखें कि भाई फैक्टर कॉस्ट क्या होता है, ठीक है, तो फैक्टर कॉस्ट का सीधा सा मतलब आता है सारे फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन की कॉस्ट जिसको यूज किया गया है या फिर कंज्यूम किया गया है इस पर्टिकुलर गुड्स और सर्विसेज को प्रोड्यूस करने के लिए। इसमें जमीन का रेंट भी आ जाएगा, ठीक है, कैपिटल जो आपने लोन में लिया है उसका इंटरेस्ट भी आ जाएगा, अपने लेबर को जो तनख्वाहें देनी है वेजेस भी आ जाएंगे, जो प्रॉफिट आपको पहुंचना है वो भी काउंट कर लिया जाएगा। इन सब को मिला जुला के, है ना, मतलब आपका जो एक्चुअल प्रोडक्शन कॉस्ट आपका ये सब मिला जुला के बन जाता है जो कि फर्म ने प्रोड्यूस किया है। और फर्म किसी जो क्या बोलते हैं प्रोडक्ट को सामने लेके आ रही है तो उसकी प्राइस पड़ रही है साठ। क्यों साठ रुपए पड़ रही है कि भाई दस रुपए का रेंट था, बीस रुपए की इंटरेस्ट थे, दस रुपए की वेजेस थी, बीस रुपए का प्रॉफिट था, ठीक है, या फिर हो सकता है पंद्रह रुपए का प्रॉफिट था तो बीस और तीस और चालीस और पचास और पचपन रुपए हो रहे हैं। इस पचपन में से पाँच रुपए जो फार्म है वो क्या करेगी, अपने लिए मार्जिन रखेगी। तो टोटल इतने यूनिट्स की कॉस्ट होलसेल की रख दी साठ रुपए। अब इसको बंदा खरीदेगा, ट्रांसपोर्ट करेगा, हो सकता है ट्रांसपोर्ट करने में बीस रुपए लग गए। जिस दुकान पे वो रख रहा है उस दुकान का भी कुछ ना कुछ आपका किराया होगा, फलानी चीज़ें होंगी, ढिकानी चीज़ें होंगी। तो अब उसका उसको फैक्टर कॉस्ट कहा जाएगा। फैक्टर कॉस्ट का सीधा सा मतलब है आखिरी स्टेज पे फिर जो पैसा आए, ठीक है। तो बेसिक सी बात यह है कि भाई हम जब भी इनको कैलकुलेट करते हैं, फैक्टर कॉस्ट में किसी भी चीज़ को कैलकुलेट करते हैं, तो इनडायरेक्ट टैक्सेस जो रहते हैं उनको हम कर देते हैं एक्सक्लूड, ठीक है। सब्सिडीज जो आपकी गवर्नमेंट की रहती हैं उनको हम कर देते हैं इंक्लूड, ठीक है। और मार्केट प्लेस में क्या था, मार्केट प्लेस में हम आपके इनडायरेक्ट टैक्सेस को इंक्लूड कर देते थे, सॉरी इंक्लूड कर देते थे, और सब्सिडीज जो आपकी प्राइस को लोअर करती थी उनको हम कर देते हैं एक्सक्लूड, ठीक है। तो दूसरे शब्दों में कहा जाए factor cost will be equal to market price minus net net indirect indirect taxes. Net indirect taxes को अगर हम देखेंगे तो वही इनडायरेक्ट क्या बोलते हैं टैक्सेस आ जाते हैं और माइनस आपकी आ जाती है सब्सिडीज। तो फैक्टर कॉस्ट कितना होगा आपका, market price plus indirect taxes minus subsidy. अब हम इस कंसेप्ट को यूज करने के बाद में जो जीडीपी आपकी फैक्टर कॉस्ट पे होती है उसको आप नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस को जीडीपी एट मार्केट प्राइस से माइनस भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इसके द्वारा कुछ आपकी एक दो इक्वेशंस आती है, उनको मैंने पीडीएफ में इंक्लूड कर रखा है, वो आप जाके इस पीडीएफ में देखिए। उसके बाद जो कंसेप्ट आता है वो आता है नेशनल इनकम। नेशनल इनकम का सीधा सा मतलब आता है measure of all the measure of sorry basically measure of sum of all factor income, ठीक है, sum of all factor income जो भाई किसी भी देश के नागरिकों के द्वारा कमाए गए हों, किस लिए, किसके किसके रिस्पेक्ट में कमाए गए हों, उनके land, labour, capital, entrepreneurial talent, जो कंट्री के अंदर भी आ सकता है, कंट्री के बाहर भी आ सकता है। इसका मतलब है कि नेशनल इनकम जो रहता है हमारा वो रहता है एनएनपी एट मार्केट प्राइस, और इसमें से हम माइनस क्या कर देंगे, इनडायरेक्ट टैक्सेस, और प्लस कर देंगे सब्सिडीज, ठीक है। तो नेट नेशनल प्रोडक्ट के एट फैक्टर कॉस्ट आपका जो रहता है उसके बराबर रहता है। इसको ऑब्टेन किया जाता है जैसे मैंने अभी बताया था by deducting net operate sorry net indirect taxes को हटाया जाता है from NNP at market place, ठीक है। अब एनएनपी एट फैक्टर कॉस्ट को हमने नेशनल इनकम के लिए चूज क्यों किया है, इसका सिंपल सा रीजन क्या आता है। तो देखो जो एन एन पी होता है ना, ये आपकी इनकम को दिखाता है जो किसी भी कंट्री के सिटीजन्स ने अर्न किया है ना। अब ये थोड़ा ज्यादा सेंस बनाता है, क्यों ज्यादा सेंस बनाता है? क्योंकि फॉरेनर्स की जो इनकम होती है उसको इंक्लूड नहीं किया जाना चाहिए, है ना, वो इंडिया की नेशनल इनकम में शामिल नहीं किया जाना चाहिए, इसलिए एन एन पी को आपका एन डी पी के ऊपर प्रेफर किया जाता है। फैक्टर कॉस्ट जो आपका यूज किया जाता है, क्योंकि net indirect taxes like sale tax, excise tax, ये सब आपके फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन में कंट्रीब्यूट नहीं करते हैं। दूसरी बात, टैक्सेस के लिए देखा जाए तो देश में कई बार अन नॉन यूनिफॉर्मिटी आ जाती है, है ना, और जो गुड्स होते हैं उनकी prices developing countries like India में कई बार उनके ऊपर नहीं छपी होती है, वो बाद में मार्केट वैल्यू डिटरमाइन। फिर उसके बाद कंसेप्ट आता है ट्रांसफर पेमेंट का। तो ट्रांसफर पेमेंट का सीधा सा मतलब आ जाता है जो आपकी पेमेंट्स गवर्नमेंट से इंडिविजुअल्स को की जाती है, ठीक है। गवर्नमेंट के द्वारा इंडिविजुअल्स को जो पैसा भेजा जा रहा है जिसके लिए किसी भी तरह की इकोनॉमिक एक्टिविटी नहीं हो रही, ठीक है, मतलब इन इंडिविजुअल्स के द्वारा बदले में कोई इकोनॉमिक एक्टिविटी नहीं हो रही है। इसमें भाई हमारी ओल्ड एज पेंशन्स आ जाती हैं, स्कॉलरशिप्स आ जाती हैं, ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स आ जाते हैं। फिर उसके बाद हम बात करेंगे पर्सनल इनकम की। पर्सनल इनकम का मतलब होता है जो सारी इनकम जो किसी भी इंडिविजुअल के द्वारा एक साल के अंदर रिसीव की जाती है, वो सारी इनकम इसमें काउंट कर ली जाती है। इसमें हमारा ट्रांसफर पेमेंट जो रहती है लाइक एलपीजी सब्सिडी, उसको भी काउंट कर लिया जाता है। वेलफेयर पेमेंट जो आपके हाउस होल्ड्स के द्वारा रिसीव की जाती है, लेकिन वो आपके नेशनल इनकम के एलिमेंट्स नहीं होते क्योंकि वो ट्रांसफर पेमेंट्स की कैटेगरी में आते हैं, ठीक है। सिमिलरली नेशनल इनकम अकाउंटिंग की अगर हम बात करें तो इसमें जो इनकम आपका इंडिविजुअल्स के द्वारा क्या बोलते हैं, इंडिविजुअल्स की जो इनकम होती है उसको लिया जाता है, जो एक्चुअली में वो रिसीव नहीं करते हैं, है ना। जैसे कि किसी भी कंपनी के अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट्स हो जाते हैं, ये अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट्स आपके प्रॉफिट तो कंपनी के हैं लेकिन ये उसके वर्कर्स में बांटे नहीं गए हैं। एम्प्लॉयज का जो कंट्रीब्यूशन रहता है सोशल सिक्योरिटी के लिए, है ना, जो आपके कॉर्पोरेट इनकम टैक्स लगते हैं, ये सब एक्चुअली वो वर्कर्स को मिलते नहीं है, लेकिन ये इनकी सैलरी स्लिप पर शो करते हैं। आप में से जिन लोगों ने भी सैलरी वगैरह की होगी उनको पता है कि भाई फलाने फलाने का डिडक्शन होता है। तो जो बाकी के जो डिडक्शन होते हैं ना, ये नेशनल इनकम के तो पार्ट होते हैं, लेकिन इनको बंदा रिसीव नहीं कर, है ना, इसीलिए इनको डिडक्ट किया जाता है नेशनल इनकम से किसी की पर्सनल इनकम को एस्टिमेट करने के लिए। तो पर्सनल इनकम का अगर हम इक्वेशन देखें तो वो आ जाती है national income plus transfer payment और माइनस कर देते हैं corporate retained earnings, income taxes, social security taxes वगैरह।
वहीं डीपीआई यानी कि डिस्पोजेबल पर्सनल इनकम क्या होती है? डिस्पोजेबल पर्सनल इनकम का मतलब होता है वो पैसा जो इंडिविजुअल के पास हाथ में होता है, वो जिसको जैसा चाहे खर्च करना चाहे, है ना। ये वो अमाउंट होती है जो इंडिविजुअल्स को मिलती है जब वो अपने सारे पर्सनल टैक्सेस पे कर देते हैं, जैसे कि आपने इनकम टैक्स पे कर दिया, आपने रेंट टैक्स, रेंट वगैरह पे कर दिया, प्रॉपर्टी टैक्स वगैरह आपने पे कर दिया, ठीक है, सॉरी रेंट नहीं आएगा इसमें, प्रॉपर्टी टैक्स आपने पे कर दिया, प्रोफेशनल टैक्स आपने पे कर दिया, फिर हाथ में जो तनख्वाह बच रही है ना वो आपकी डिस्पोजेबल है, उसको आप खर्च कर सकते हैं। तो डीपीआई की सीधी सी इक्वेशन आती है personal income minus personal taxes, ठीक है। एक कंसेप्ट बहुत ज़्यादा यूजफुल होता है अगर हमें कंजप्शन और सेविंग बिहेवियर इंडिविजुअल्स का समझना होता है तो, यानी कि वो ये वो अमाउंट होती है जिसको हाउस होल्ड्स खर्च कर सकते हैं या फिर सेव कर सकते हैं। तो डिस्पोजेबल इनकम का मतलब होता है कंजप्शन प्लस सेविंग्स। अब उसके बाद में हमें यह समझना है कि फैक्टर्स कौन-कौन से नेशनल इनकम को अफेक्ट करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आ जाता है फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन, है ना। देखो भाई, जितना ज़्यादा एफिशिएंट और रिचर हमारे पास रिसोर्सेज होंगे उतना ज़्यादा ही हमारी नेशनल इनकम का लेवल हाई होगा, है ना, या फिर हमारा जीएनपी हाई होगा। लैंड की बात कर लें तो भाई हमारे जो रिसोर्सेज होते हैं कोल, आयरन, टिम्बर वगैरह, ये हैवी इंडस्ट्रीज के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं, है ना। तो ये हमारे अवेलेबल होने चाहिए, एक्सेसिबल होने चाहिए ज़्यादातर लोगों के लिए। दूसरे शब्दों में कहा जाए तो इनकी जो ज्योग्राफिकल लोकेशन होती है नेचुरल रिसोर्सेज की, वो भी हमारे जीएनपी का लेवल को डिसाइड करता है। कैपिटल की बात हम कर लेंगे तो कैपिटल को जनरली डिसाइड किया जाता है इन्वेस्टमेंट के जरिए, और इन्वेस्टमेंट आपका डिपेंड करता है बाकी फैक्टर्स जैसे कि प्रॉफिटेबिलिटी, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी वगैरह, तभी तो कोई इन्वेस्ट करेगा, है ना। लेबर और लेबर और एंटरप्रेन्योर की अगर हम बात करें तो जो क्वालिटी और प्रोडक्टिविटी होती है ह्यूमन रिसोर्स की, वो भी आपकी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है क्वांटिटी से। मैन पावर प्लानिंग और एजुकेशन क्या करते हैं, प्रोडक्टिविटी और प्रोडक्शन कैपेसिटी किसी भी इकोनॉमी में बढ़ा देते हैं। वही टेक्नोलॉजी भी आ जाता है, यानी कि टेक, ये फैक्टर भी इंपॉर्टेंट होता है नेशंस के लिए जिनके पास नेचुरल रिसोर्सेज होते हैं कम, जैसे कि जापान वगैरह। अगर टेक्नोलॉजी में डेवलपमेंट देखा जाएगा तो उससे लेवल ऑफ इन्वेंशन और इनोवेशन प्रोडक्शन में काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा। इसराइल भी मेरे ख्याल से सेम चीज़ को फॉलो करता है। गवर्नमेंट की बात करें तो गवर्नमेंट आपकी फेवरेबल बिजनेस एनवायरनमेंट देती है इन्वेस्टमेंट के लिए, लॉ एंड ऑर्डर प्रोड्यूस करती है, रेगुलेशन देती है। अब जैसे बांग्लादेश की बात कर लें तो बांग्लादेश की जूट और टेक्सटाइल इंडस्ट्री काफ़ी हद तक जियोपर्डाइज हो सकती है क्योंकि वहाँ पे फेवरेबल बिजनेस एनवायरनमेंट नहीं चल रहा है, वहाँ की गवर्नमेंट स्टेबल नहीं है, है ना। गवर्नमेंट स्टेबल थी तो वहीं वहाँ सब कुछ ठीक चला था, लेकिन अब वो सब इफेक्ट हो सकता है, यानी कि ये पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की कैटेगरी में आ जाएगा। स्टेबल इकोनॉमी और पॉलिटिकल सिस्टम क्या करता है, अप्रोप्रिएट एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज करता है, है ना। वॉर, स्ट्राइक, सोशल अनरेस्ट वगैरह इन्वेस्टमेंट को डिस्करेज करते हैं और बिजनेस एक्टिविटीज कम हो पाती, ठीक है।
अब इसके बाद में ये हमारा पार्ट वन हो जाता है इस लेक्चर का, इसमें और भी कंसेप्ट आते हैं वो हम कल पढ़ेंगे। यानी कि हम नेशनल इनकम को कंपेयर करेंगे, हम एक्सचेंज रेट्स की बात करेंगे, उसके बाद में कुछ मेजरमेंट मेथड्स आते हैं आपके नेशनल इनकम के, उन सारे मेथड्स को भी हम एक बार देखेंगे। मेथड्स को देखने के बाद में भाई फिर हम क्या करेंगे, उसके बाद में इकोनॉमिक ग्रोथ वर्सेस डेवलपमेंट के कुछ की इंडिकेटर्स होते हैं उनको भी डिस्कस करेंगे। उसके बाद ये जो पूरा आपका टॉपिक होता है नेशनल इनकम अकाउंटिंग का, ये हो जाएगा खत्म। ठीक है, तो I hope आप लोगों को ये सब कुछ काफी ज्यादा हेल्प कर रहा होगा। तो please do like share and subscribe this video. आज के लिए इतना ही, जय हिंद।